नमस्कार, welcome to my Gh Care channel. My dear friends, हमारे कमेंट में जो हमारे यूट्यूब फैमिलीज हैं, किसी ने बहुत सारे सवाल किए हैं। उन सवालों में से एक सवाल ऐसा भी है जो जो महिलाओं को जो पीरियड्स होता है, उस पीरियड्स में किसी किसी को सिर्फ दो ही दिन ब्लीडिंग होती है। जी हाँ, तो इसके जो मतलब अगर दो दिन ही ब्लीडिंग होती है, क्या ये सही है? अगर सही नहीं है तो फिर इसका इलाज क्या है? अगर ऐसा होता है तो इसका जिम्मेदार कौन है? माय डियर फ्रेंड्स, एक बात जान लो आप कि अगर आपको स्ट्रेस या ब्रेस्ट फीडिंग, ठीक है, करवाने के कारण पीरियड्स में आपको ब्लीडिंग कम से कम जो है, मतलब कम से कम दिन भी हो सकता है। यानी कि अगर किसी को स्ट्रेस है या फिर कोई ब्रेस्ट फीडिंग करवाती है मा-, माताएं, तो उनको जो पीरियड्स होंगे, जो ब्लीडिंग होगा, जो माहवारी जो ब्लीडिंग होती है, हाँ, तो उसमें एक या दो दिन या तीन दिन ही हो सकती है। आमतौर पर पीरियड्स में तीन से पांच दिनों तक ब्लीडिंग होती है, इसे ही नॉर्मल पीरियड्स कह सकते हैं हम लोग। लेकिन कुछ महिलाओं को इससे कम या इससे ज्यादा दिनों तक भी ब्लीडिंग हो सकती है, उसका रीजन होगा। जी हाँ, अगर ऐसा कभी-कभी हुआ तो यह कोई समस्या की बात नहीं है। वहीं अगर किसी महिला को नियमित रूप से प्रत्येक मंथ में सिर्फ दो दिन तक ही ब्लीडिंग होती है तो यह बिल्कुल भी सही नहीं है। जी हाँ, ऐसा होने पर महिला को चाहिए कि वह तुरंत अपने फैमिली डॉक्टर से मिले। जी हाँ, लेकिन इससे पहले डियर फ्रेंड्स यह जान लेना होगा कि आखिर ये ऐसा क्यों होता है। इन संबंध में पूरी डिटेल में जानने के लिए हमारे वीडियो को आपको लास्ट तक देखना ही पड़ेगा। जी हाँ, कई बार महिला को शुरुआती दिनों में महज एक या दो दिनों तक ही ब्लीडिंग हो सकती है। हालांकि इस दौरान जो भी ब्लीडिंग होती है उसका रंग अलग होता है। यह पिंक से डार्क ब्राउन कलर का नजर आ सकता है। वैसे आपको बता दें, जरूरी नहीं है कि हर प्रेग्नेंट महिला के साथ ऐसा हो। पहला कंडीशन हो सकता है मिसकैरेज होने पर। मिसकैरेज होने पर अक्सर महिलाओं को ब्लीडिंग होती ही है। इस तरह की कंडीशंस को अक्सर महिलाएं प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग होने से रिलेट करके देखती हैं। लेकिन मिसकैरेज होने पर महिला को काफी ज्यादा पेट में दर्द, क्रैम्प्स होने लगते हैं, कभी-कभी ब्लीडिंग बहुत ज्यादा हैवी होने लगती है। मिसकैरेज होने पर पीठ में और पेल्विक एरिया में पेन होना शुरू हो जाता है, यानी कि दर्द होना शुरू हो जाता है। ठीक है, वहीं दूसरा कंडीशन ये भी हो सकता है कि ब्रेस्ट फीडिंग कराने पर डिलीवरी के बाद जो महिलाएं अपने बच्चों को ब्रेस्ट फीड्स करवाती हैं उन्हें अक्सर लगभग छह माह तक पीरियड्स तो होते ही नहीं है। जी हाँ, अक्सर महिलाओं को।
जब आप ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली महिलाओं को पीरियड्स जब होने लगता है तो शुरुआती दिनों में हल्के स्पॉट्स नजर आते हैं और कई बार पीरियड्स देरी से भी आते हैं, तो इसमें घबराने की बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद है स्ट्रेस होने पर। माय डियर फ्रेंड्स, कई बार महिलाओं को सिर्फ दो दिन पीरियड्स तब आते हैं जब वे लंबे समय से स्ट्रेस या डिप्रेशन से गुजर रही होती है, ठीक है। डिप्रेशन या स्ट्रेस से मानसिक स्थिति जो है वो ठीक नहीं रहती है, अस्थिर नहीं रहती है। इसका बुरा असर हार्मोन पर पड़ता है। हार्मोनल असंतुलन होने पर, ठीक है, पीरियड्स में उतार चढ़ाव हो सकते हैं। जी हाँ, इसमें घबराने की बात नहीं है। उसके बाद कभी-कभी क्या होता है, बर्थ कंट्रोल पिल खाने पर, बर्थ कंट्रोल पिल लेने की वजह से कई बार महिलाओं को सिर्फ दो, एक या दो दिनों तक ही पीरियड्स होने की समस्या हो सकती है। दरअसल बर्थ कंट्रोल पिल जो हार्मोनल ग्रंथि होते हैं, जी हाँ होते हैं, ये हार्मोन यूट्रस की लाइनिंग को पतला कर देता है। ऐसे में पीरियड्स जो है वो डिस्टर्ब हो सकते हैं। कई बार पीरियड्स में नजर आ रहे ब्लड का कलर भी बदल सकता है। तो डियर फ्रेंड्स, जानकारी तो बहुत ही जनरल थी, सामान्य थी, लेकिन बहुत ही बारीक जानकारी थी। तो वीडियो को अच्छे ढंग से कॉन्सेंट्रेट होकर के वीडियोस को देखिएगा तो आपको बहुत समझ में आएगा। तब तक अगले वीडियोस का कीजिए इंतजार। जय हिंद, जय भारत।